सुप्रीम कोर्ट की दो महिला जजों की बेंच शादी से जुड़े विवादों को सुनेगी। चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने गुरुवार को बनाई बेंच। विशेष संवाददाता, नई दिल्ली। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ ने शादी से जुड़े विवाद और जमानत के मामलों से जुड़ी टू्रांसफर वाली याचिकाओं की सुनवाई के लिए गुरुवार को महिला जजों की एक बेंच बनाई। इसमें जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में यह तीसरा मौका है जब पूरी तरह महिला जजों की बेंच बनाई गई है। दो जजों वाली बेंच सुप्रीम कोर्ट की अदालत संख्या माइनस ग्यारह में बैठ रही है। बेंच के सामने आए बत्तीस मामलों में से शादी से जुड़े विवाद और जमानत वाली दस माइनस दस ट्रांसफर वाली याचिकाएं हैं। ट्रांसफर याचिका ऐसी याचिका होती है जिनमें किसी मामले को राज्य एजेंसियों से केंद्रीय एजेंसी या किसी हाई कोर्ट ने दूसरे हाई कोर्ट या हाई कोर्ट पहल। महिला जजों की बेंच में जस्टिस हिमा कोहली और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी शामिल हैं। सुप्रीम कोर्ट के इतिहास में ये तीसरा मौका है जब पूरी तरह महिला जजों की बेंच बनाई गई है। गठन किया गया। अभी सुप्रीम कोर्ट में तीन महिला जज जस्टिस हिमा कोहली, जस्टिस बीवी नागरत्ना और जस्टिस बेला एम त्रिवेदी हैं। जस्टिस नागरत्ना का दो हज़ार सत्ताईस में देश की पहली चीफ जस्टिस बनना तय है। सुप्रीम कोर्ट में अभी चीफ जस्टिस समेत सत्ताईस जज हैं। इसकी कुल क्षमता चौंतीस जजों की है। से सुप्रीम कोर्ट में ट्रांसफर किए जाने का अनुरोध किया जाता है। सबसे पहली महिला बेंच का गठन दो हज़ार तेरह में किया गया था। उस समय जस्टिस ज्ञान सुधा मिश्रा और जस्टिस रंजना प्रसाद देसाई की बेंच का गठन किया गया था। इसके बाद दो हज़ार अठारह में जस्टिस आर भानुमति और जस्टिस इंदिरा बनर्जी की बेंच का।